आचार्य चाणक्य हमारे देश के एक ऐसे महान विद्वान रहे हैं जिनकी बताई गई बातें आज भी उतनी प्रासंगिक हैं जितनी उनके समय में हुआ करती थी। वो चाणक्य ही थे जिन्होंने अपनी कूटनीति के द्वारा साधारण से चंद्रगुप्त को मगध का राजा बना दिया था। चाणक्य ने चाणक्य नीति नाम की किताब लिखी, जिसमें ऐसी ऐसी बातें बताई हैं जो हमारे जीवन को सार्थक और प्रभावशाली बना सकती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम चाणक्य नीति द्वारा बताई गई 10 ऐसे टिप्स को फॉलो करेंगे और डिस्कस करेंगे जो कि हमारा जीवन आसानी से बदल सकती है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक भी जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चाणक्य नीति हमें जीवन जीने का सही रास्ता बताती है। हमें अपने जीवन में क्या करना चाहिए और क्या नहीं, इनका बहुत अच्छा वर्णन चाणक्य नीति में दिखाई देता है। आचार्य चाणक्य की बताई गई 10 बातें आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। पहला पॉइंट, मूर्ख लोगों से कभी विवाद ना करें। चाणक्य कहते हैं कि हमें किसी भी मूर्ख लोगों के साथ विवाद नहीं करना चाहिए। मूर्ख लोगों के पास बिल्कुल भी समझदारी नहीं होती। अगर आप उनसे विवाद करेंगे तो नुकसान आप ही का होगा। ऐसे लोगों के साथ बहस होने पर आपकी इज्जत कम हो जाएगी। ऐसे लोग आपको मानसिक तौर पर कमजोर बना सकते हैं। मूर्ख लोगों से विवाद से बचना चाहिए। अगर आपको मूर्ख लोगों से विवाद से बचना है तो आपको चुप रहना चाहिए और अपने दिमाग और विवेक से काम लेना चाहिए। इसलिए कभी भी मूर्ख लोगों से विवाद ना करें। दूसरा पॉइंट चाणक्य ये बताते हैं, अपनी कमजोरी को किसी के साथ डिस्कस ना करें। ज़्यादातर लोग अपने चहेतों को अपने नज़दीकी रिश्तों में अपनी कमजोरियां उजागर कर देते हैं तो उन्हें बाद में बड़ी महंगी पड़ जाती है। जब आपका जन्म होता है तब आप सिर्फ अकेले होते हैं। पैदा होते ही आपके सांसारिक रिश्ते शुरू हो जाते हैं। समय के साथ आप कई गहरे रिश्तों में बंध जाते हैं। ऐसे में हम अपनी कमजोरी अपने रिश्तों में डिस्कस कर लेते हैं या फिर उन्हें बता देते हैं, जो बाद में दूसरे लोगों को भी पता चल जाती है, जो कि हमारे निजी जीवन के लिए ठीक नहीं होता। हर व्यक्ति की कोई ना कोई कमजोरी जरूर होती है। ऐसे में कभी भी अपनी कमजोरी किसी को भी ना बताएं, चाहे वो आपका दोस्त। अपनी आत्मा के सम्मान के लिए इससे बचना चाहिए। तीसरा पॉइंट चाणक्य ये बताते हैं कि आपका एक दोष आपके सभी गुणों को बर्बाद कर सकता है।
जीवन में ऐसे बहुत से उदाहरण देखने को मिलते हैं जब लोगों के पास सुख सुविधा वैभव होने के बावजूद भी वो कोई ऐसी गलती कर देते हैं जिसका उनका स्वर्ग जैसा जीवन भी नरक बन जाता है। तो ये किस कारण होता है? ये होता है सिर्फ हमारे एक दोष के कारण। भले ही आप में बहुत सारे गुण क्यों ना हो, आपका व्यवहार अच्छा हो या फिर आप दयावान हो या समाज सेवी हो या फिर आप पैसे वाले ही क्यों ना हो, आपकी समाज में बड़ी इज्जत है, लेकिन आपके अंदर एक छोटा सा भी दोष होगा तो वो आपका जीवन बर्बाद कर देगा। दोष जैसे कि नशेबाजी करना, अय्याशी करना, घमंड करना, जुआ खेलना। इसलिए खुद में झांक कर देखें कि आपके अंदर कोई दोष तो नहीं है। अगर है तो उसे ख़त्म कर दें, वरना आपकी मेहनत से बनाई गई सारी इज्जत एक पल में मिट्टी में मिल जाएगी। चाणक्य आगे बताते हैं कि धन को सोच समझकर खर्च करना चाहिए। ये वाक्य आपने जरूर सुना होगा कि धन है तो जीवन है, बिना धन के तो हम सब कंगाल हैं। बात बिल्कुल पते की है, बिना धन के ना इज्जत है और ना ही सुख समृद्धि। धन हमारे जीवन में खास रोल अदा करता है। कई ऐसे लोग होते हैं जो धन का बहुत दुरुपयोग करते हैं। वो बड़ी मेहनत से खून पसीना लगाकर पैसा कमाते हैं और फिर उस पैसे को धुएं की तरह उड़ा देते हैं। अधिकतर लोग ऐसे भी देखे जाते हैं जो दिन भर मजदूरी करते हैं और शाम होते ही शराब पीकर उस कमाई को बर्बाद कर देते हैं। बर्बाद ही करना है तो फिर मेहनत करने का फ़ायदा क्या? अगर आपके पास अधिक पैसा भी हो तो भी उसे लिमिट में खर्च करना चाहिए। समय का कुछ पता नहीं होता कि कब पलट जाए। आचार्य चाणक्य की ये लाइन याद रखें, कुबेर भी अपने आय से ज़्यादा खर्च करेगा तो कंगाल हो जाएगा। इसलिए धन कमाएं और उसकी बचत भी करें और जब ज़रूरत हो तभी उसे खर्च भी करें। चाणक्य आगे कहते हैं कि बदनामी से डरें। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि अपमानित होके जीने से मरना अच्छा है, लेकिन अपमान हर दिन जीवन में दुख लाता रहता है। हम सभी के अंदर बदनामी का डर जरूर होना चाहिए। अगर ये डर खत्म हो गया तो दुनिया बदहाल हो जाएगी। जीवन का सबसे बड़ा दुख बदनाम ही होता है। ये आदमी को जीते जी हर पल मारता रहता है। ये होता तब है जब हमारी आत्मा भी हमसे कहती है कि आप गलत हो और आपने गलत किया है। जिंदगी में कोई ऐसा काम ना करें जिससे आपको पूरी जिंदगी बदनामी झेलनी पड़े। एक बार अगर आप बदनाम हो गए तो फिर वापस आप लोगों की नज़रों में पहले जैसे नहीं रहेंगे। इसलिए जीवन में कोई भी बड़ा स्टेप लेने से पहले हजार बार जरूर सोचें। चाणक्य आगे कहते हैं कि आलस्य को त्याग दें। इस दुनिया में बस 20% लोग ही ऐसे होते हैं जो सफलता की कैटेगरी में आते हैं।
पर दुनिया के लोग तो हंड्रेड परसेंट हैं, तो आखिर ये अस्सी परसेंट लोग सफल क्यों नहीं होते? अब आप कहेंगे कि इन्हें अच्छी परवरिश मिली होगी या इनके बाप दादा अच्छे घर के होंगे। आज ऐसे कई एग्जाम्पल हैं जहां लोगों ने ज़मीन से आसमान की बुलंदियां छुई हैं। ऐसे लोग जो गरीब जीवन जीते हुए भी बहुत अमीर बन गए हैं। इन सब में एक बड़ा डिफरेंस है आलस्य का। अस्सी परसेंट लोग किसी को करने में आलस्य करते हैं, वहीं बीस परसेंट लोग उसी काम को मन लगाकर करते हैं। इसलिए जीवन बेहतर और खुशहाल बनाना है और आलस को त्यागना है और कठिन परिश्रम करना है। याद रखिए, आलसी मनुष्य का कोई भी वर्तमान और भविष्य नहीं होता है। चाणक्य आगे कहते हैं कि जो लोग आपको नहीं सुनते उन पर विश्वास भी ना करें। आपने कई बार देखा होगा कि कुछ लोग आपके साथ बैठे रहते हैं, आपसे बातें भी करते हैं, पर आप जब उनसे कोई महत्वपूर्ण बात रखते हैं तो वो गौर करने के बजाय उसे अनदेखा कर देते हैं। तो आपको समझ लेना चाहिए कि ये इंसान आपको कभी भी धोखा दे सकता है। ऐसे लोगों पर विश्वास करने से बचना चाहिए। इन लोगों को सिर्फ वही बात बताएं जिन्हें आप हर किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। अपनी निजी या फिर इम्पोर्टेंट बातों को ऐसे लोगों से करने से बचना चाहिए। अगर आपने ऐसे लोगों को अपनी ज़रूरी बातें बता दी हैं तो समझ लो कि अब आपकी ये निजी बातें निजी नहीं रहेंगी। ऐसे लोग इन बातों को दूसरों को भी बता देते हैं और इन लोगों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। चाणक्य आगे कहते हैं कि अपने से कम या फिर ज़्यादा प्रतिष्ठा वाले लोगों से दोस्ती नहीं करनी चाहिए। चाणक्य कहते हैं कि कभी भी उनसे मित्रता ना करें जो आपसे कम या ज़्यादा प्रतिष्ठा में होते हैं। ऐसी मित्रता कभी भी आपको खुशी नहीं देती। जो लोग आपसे कम प्रतिष्ठा रखते हैं उनसे अगर आप दोस्ती करोगे तो हमेशा परेशानी में ही रहोगे। ऐसे मित्र आपसे हमेशा मदद मांगने की उम्मीद रखते हैं और आपका फ़ायदा उठाने की सोचेंगे। अगर आप कभी संकट में होंगे तो ऐसे मित्र आपकी कुछ हेल्प भी नहीं करेंगे। वहीं आपसे अधिक प्रतिष्ठा के लोगों से दोस्ती करने पर आप हमेशा अपने मित्र के साथ अपनी तुलना में लगे रहेंगे और आपके अंदर ईर्ष्या भाव हमेशा रहेगा। आप उनके सामने खुद को छोटा महसूस करते रहेंगे। इससे आपके आत्मसम्मान को ठेस भी लगेगी। अगर मुसीबत के समय कभी वो आपकी हेल्प ना कर पाएं तो आपको अपने मित्र पर गुस्सा भी आएगा। इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि मित्र हमेशा लेवल का ही बनाएं। चाणक्य आगे कहते हैं कि हमेशा वर्तमान में जिएं। चाणक्य कहते हैं हमें भूत के बारे में कभी भी पछतावा नहीं करना चाहिए, ना ही भविष्य की चिंता करनी चाहिए। विवेकवान व्यक्ति हमेशा वर्तमान में जीते हैं। अगर आपको अपना जीवन सुखी जीना है तो हमेशा आज में जिएं। आपके पास ना तो आने वाला कल है और ना ही बीता हुआ कल है। आपके पास सिर्फ आज है। बीता हुआ कल अब याद करके वापस तो नहीं आने वाला, इसलिए बीते हुए कल को सोचना बिल्कुल गलत है।
अगर आप आने वाले कल के बारे में सोचते ही रहेंगे तो आने वाला कल कभी नहीं आएगा। आपके पास सिर्फ अभी का पल है, इसलिए इसे जिएं। इस पल को ऐसे काम में लगाएं जो आपके जीवन को बेहतर बना दे। आप अपने आज को संवारते रहो, आपका भविष्य अपने आप ही सुधर जाएगा। चाणक्य आगे कहते हैं कि अगर आपको खुश रहना है तो लगाव से दूर रहें। आप मानो या ना मानो, ज़्यादातर लोग आज खाने पीने के लिए दुखी नहीं हैं, बल्कि अपने रिश्तों के कारण दुखी रहते हैं। जिसका मन उसके साथ नहीं होता वो व्यक्ति दुखी रहता है और इस दुख का कारण है लगाव। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि जो अपने रिश्तों के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ा होता है वो हमेशा डर और चिंता सामना करता है। सभी दुखों की जड़ ही लगाव होती है। जब आप किसी के साथ लगाव रखते हो तो आप माया और मोह के चक्कर में फंस जाते हो और यही आपके दुखों का कारण बन जाता है। चाणक्य की बातें वर्तमान माहौल में सटीक बैठती हैं। आजकल हमें देखने को मिलता है कि आज का युवा रिलेशनशिप में लगे रहना चाहता है और उसी वजह से वो तनाव लेकर बैठ जाता है। उसे अपने पार्टनर को खोने का डर सताता रहता है और इस चिंता में वो टेंशन में डूब जाता है। वो खुद के लिए जीने की बजाय आपसी लगाव में फंस जाते हैं। अगर ये लगाव नहीं होगा तो वो अपने लिए वक्त निकालेगा, खुद को इम्प्रूव करेगा और अपने करियर में सफल हो जाएगा। इसलिए आपको अगर खुश रहना है तो उस रिश्ते से बाहर निकलने की सोचें जिससे आपको बहुत ज़्यादा लगाव है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको चाणक्य नीति के ऊपर कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, लेकिन सिर्फ सीखने से सब कुछ नहीं हो जाता। ठीक तभी होता है जब आप इन सीखी हुई बातों को अपने जीवन में उतारते हैं। इसलिए इन 10 बातों को अपने जीवन में उतारें और अपने जीवन को पॉजिटिवली बदल दें। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलूंगी आपसे ऐसी ही नई ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।